मद्धि प्रदेश अस्थापना दिवस के मौके पर प्रदेश के उच्च शिक्षा एवं खेल मंत्री जीतु पटवारी ने पत्रकारों से चर्चा की पहले तो प्रदेश की जनता को स्थापना दिवस की बधाई दी इसके बाद उन्होंने कॉंग्रेस की वचन पत्र को लेकर भी चर्चा की इस दोरान उन्होंने देश और प्रदेश में कुपोशन की समस्या को गंभीर बताया और भाजपापन निशाना साधते हुए इस पर चिंता व्यक्त की इसके अलावा मंत्री जीतु पटवारी ने अतिवर्षा के कारण हुए नुकसान को लेकर भी भाजपा के नेताओं पर जम कर भडास निकाली अतिवर्षा पे खर्च होना चाहिए जो भारत सकार में हमें देना चाहिए उस पर उन्होंने लगाम लगाते हुए या अन्य वो बिहार आती हो या यहां पी अतिवर्षा हुए महां का भंड रिलीज कर दिया परिपाती जो एक किसानों का लास हुआ जो अपने आपको भगवान केते थे खर्च केते थे किसानों का उन्होंने भासे खूब दिये जान मंजीरे खूब बजाए पर प्रदान मंत्री और सतार के पास इस बार पीज बात को लेके नहीं गए मैं मनता हूं कि मत्रदेश की जन्ता बात को संदेगी हम संघी रांचे को चोंट पहुचाने वाले लोग नहीं हैं लोग कांत्रिक तरीके से अपनी बात कहने वाले लोग हैं मैं आपके अध्यम से थे पुए प्रदेश की जन्ता को संधाना चाहता हूं कि मध्य प्रदेश के खात प्रदान मंत्री सोतयला विवार करें हैं हमारे बात जिन उगों ने परिपत्र जिन पुरेशों ने अपने परिपत्र दिये चाहे तमील लड़ो चाहे बियारो उनको तो उन्होंने फंड रिली किया और मध्य प्रदेश आश्टग नहीं हुआ तब इनके इनके इनको भारती जड़ा पारिटी के निताओं को विपक्ष्टे जो आज सवाल खड़े करने की बात करते हैं क्यों सुन जया गया मैं उनसे अंडूप करता हूं जैसे प्रदान मंति से मिलने आप ये डेली के जाए तो मध्य प्रदेश की जन्ता का ज्यादा ही